ये एक स्टोरी है Derry की और मिस्टर लैम की, On the Face of It by Suzanne Hill, presented by Kaushik, lecturer GIC Jhajri. अब इसकी पहले समरी देख लेते हैं। Introduction. The story is about a teenage boy Derry who has a burnt face. उसका जो चेहरा है Derry का वो जला हुआ है और साथ में एक दूसरा कैरेक्टर है, उसका नाम है mister Lamb, who is a disabled old man, जिसकी एक पैर आर्टिफिशियल है और वो टिन की बनी हुई है। Derry accidentally enters his garden. जो Derry है वो एक्सीडेंटली लैम के गार्डन में आ जाता है, so that he can hide himself. वो खुद को छुपा रहा है लोगों से, क्योंकि लोग उसको हेट करते हैं, नफरत करते हैं because of his ugly face, और इस बात से वो परेशान है, लोगों से मिलना नहीं चाहता। अब जो मिस्टर लैम है वो उसके जीवन में परिवर्तन लाता है। किस तरह परिवर्तन लाता है, यही स्टोरी है। Mister Lamb not only welcomes him, वो उसका welcome ही नहीं करता बल्कि उसको एनकरेज भी करता है। एनकरेज मीन्स होता है साहस देना। साहस देता है एक नॉर्मल लाइफ जीने के लिए, क्योंकि वो खुद भी क्या है, एक डिसेबल्ड आदमी है और उसका जो पास्ट है उसको छोड़ने के लिए उसको टीच करता है। कुछ वर्ड्स हैं जो आपको याद करने हैं। ओकेजनल, ओकेजनल मीन्स होता है कभी-कभी। रसलिंग मीन्स होता है बहुत ही कम साउंड में फुसफुसाना। टेंटेटिवली मीन्स होता है हेजिटेंटली और विदाउट कॉन्फिडेंस, बिना कॉन्फिडेंस के टेंटेटिवली। और startled, feeling a sudden shock. Startled means होता है झटका लगना किसी चीज को देखकर या सुनकर। स्क्रम्प मीन्स होता है स्टील फ्रॉम गार्डन, चुराना। प्रिटेंड मीन्स होता है किसी चीज का दिखावा करना। Next word for you is, uh, you can see that underneath. Underneath means होता है नीचे, directly below. Now we will see some other words, like one word is weed. Weed means होता है अनवांटेड प्लांट्स, कि जैसे, जैसे खरपतवार भी बोला जाता है, जो भी खेत में होती है अनवांटेड, बिना जिसकी, जो हमने नहीं बोया होता है लेकिन हो जाता है, उसे वीड कहते हैं। और स्टेयर मीन्स होता है किसी को देखना, बड़ी देर तक किसी को घूरना। यहाँ पे आपका अगला वर्ड जो है इस लेसन से आप सीखेंगे सिग्निफाई। सिग्निफाई मीन्स होता है किसी चीज को प्रदर्शित करना, टू बी साइन ऑफ, किसी चीज का सिंबल होना। डेफ्ट मीन्स होता है सिली या फुलिश, बेवकूफ। एक वर्ड और है आपका ड्रिबल। ड्रिबल मीन्स होता है टू फॉल स्लोली, धीरे से गिरना। यहाँ पे एक वर्ड है विस्पर्ड। विस्पर्ड मीन्स होता है to say something, uh, in वेरी लो वॉइस, धीरे से फुसफुसाने को। पेक्युलर मीन्स होता है एक विशिष्ट, स्पेशल और स्ट्रेंज, अनयूजुअल। और हाइव मीन्स मधुमक्खी का छत्ता जिसमें मधुमक्खियां रहती हैं। तो ये वर्ड्स आपको याद करने हैं आज के इस लेसन में। बहुत ही छोटा लेसन है, तो ये सारे वर्ड्स आप याद कीजिए और ये आपको स्टोरी का जो introduction है वो याद हो जाना चाहिए कम से कम। तो ऐसी आपको वीडियोस मिलती रहेंगी। आप चैनल को फॉलो जरूर कीजिए, बेल आइकन दबाइए। Thank you.